जहां एक तरफ चीनी सरकार आखिरकार घुटनों पर आई और रातों रात बदल गए हैं जिनपिंग, तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है और खास तौर पर भारतीयों के लिए इससे बड़ी खुशखबरी तो कुछ भी नहीं हो सकती है। बारह देश भारत से BrahMos खरीदना चाह रहे हैं और इसके लिए लगभग कई देशों के साथ डील फाइनल भी हो चुकी है। लेकिन दो देश ऐसे हैं जिनके साथ डील फाइनल करने पर भारत के खजाने में तो बेतहाशा वृद्धि होगी, लेकिन भारत को एक बहुत बड़ा डर भी है और वो डर पाकिस्तान से है। जानेंगे आखिर वो दो देश कौन से हैं और भारत को किस बात का डर है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। हमने देखा हाल में चीन में जो हुआ एकदम से आशा से विपरीत था जिनपिंग के। जिनपिंग डराना चाह रहा था चीन की जनता को और ये मनवाना चाह रहा था कि आप वैसे ही चलो जैसा हम चाहते हैं, पर कहते हैं ना, इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। ऐसा ही हुआ चीनी लोगों के साथ। और चीन में जब विद्रोह बुरी तरीके से भड़कने लगा, पुलिस के साथ हाथापाई होने लगी, यहाँ तक कि China ने टैंक भी उतार दिए, चप्पे चप्पे पर चाइनीज सेना खड़ी हो गई, चाइनीज पुलिस खड़ी हो गई। बहुत तरीके से कोशिश किया गया कि नहीं, प्रदर्शन को होने ही नहीं दे, पर यह देखा गया कि प्रदर्शन भी हो रहे हैं और सोशल मीडिया में इसके वीडियो और फोटोग्राफ्स भी पहुंच रहे हैं, यानी दुनिया को भी खबर हो रही है चीन के प्रदर्शन की। और उसके बाद इन प्रदर्शनों को समर्थन भी मिलने लगा अमेरिका का, यूके का, कनाडा का, दुनिया के कई देशों का। चीन की सरकार समझ गई कि अब यहाँ पर अगर हमने झुकना स्वीकार नहीं किया तो हमारे लिए सबसे बड़ी समस्या आ जाएगी। आम जनता लगातार लॉकडाउन से परेशान हो गई थी। अब इसे देखते हुए कहा जा रहा है कि इस विरोध के बाद चीन के जो बड़े औद्योगिक और व्यावसायिक केंद्र ग्वांगझू थे, उसके कुछ क्षेत्रों में प्रतिबंध को कुछ दिनों के लिए हटा लिया गया है और अब यहाँ ये अनुमति दे दी गई है कि ये जो बड़े-बड़े बनाए थे China ने लोगों को क्वारंटाइन करने के लिए एक पूरा शिविर ही खोल दिया था, जहां व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं थी, लोगों को भूखे प्यासे टीन के डब्बों में बंद रहना पड़ता था। अब China ने बड़ा फैसला लिया और कहा कि ये जो क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में आप अपने घर पर भी क्वारंटाइन रह सकते हैं। अब जो मीडिया रिपोर्ट्स कह रही है वो बता रही है कि China ने बीजिंग, शिजियांग, ताइवान इसके कई इलाकों में ढील दे दी है। बीजिंग में चूंकि ज्यादा भड़का था प्रदर्शन, इसलिए वहां पर दिख रहा है कि बहुत कम लोग लॉकडाउन की नीतियों का पालन कर रहे हैं। कुछ इमारतें बंद हैं, लेकिन लगभग अब पूरा का पूरा खुला हुआ ही है। यहाँ तक कि सरकार, जो चीनी सरकार है, अब जैसे ही सुन रही है कि यहाँ से शिकायत आ रही है, उस कोविड परीक्षण केंद्र को ही बंद कर रही है। साफ तौर पर दिख गया कि जिनपिंग सरकार यहाँ पर घुटनों पर आ गई है। हालांकि इसी बीच पूर्व चीनी राष्ट्रपति जियांग की मृत्यु हो जाती है। जियांग वही है जिसने जिनपिंग को इतना ज्यादा ताकतवर बनाया। अब जियांग की मृत्यु के बाद कहा जा रहा है कि इनका अंतिम संस्कार होना है अगले हफ्ते और इसमें बहुत बड़ी संख्या में जनता शामिल हो सकती है, जिसकी वजह से फिर से एक बार सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। लेकिन चीनी सरकार घुटनों पर आ गई है, ये चीज तो साफ देखने को मिल रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ भारत के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आ रही है। भारत तो वैसे बीच-बीच में BrahMos का परीक्षण करता रहता है, जैसे कि हाल ही में भारतीय सेना ने BrahMos के एक्सटेंडेड रेंज का परीक्षण किया अंडमान निकोबार में और ये पूरी तरीके से सफल रहा, बहुत अच्छा रहा। इसके लिए भारत ने पहले ही नोटम जारी कर दिया था। BrahMos की जो प्रसिद्धि है वो लगातार बढ़ती जा रही है। फिलीपींस ने भारत के साथ BrahMos खरीदा और भारत के साथ जैसे ही ये डील फाइनल हुई, वैसे ही गलती से भारत का BrahMos मिसफायर हो जाता है और पाकिस्तान में जाकर गिरता है। ये चीज ना भारत के लिए बहुत ज्यादा फायदा कर गई। इस चीज ने ये साबित कर दिया कि BrahMos काफी ताकतवर है और BrahMos का पता लगा पाना China के रडार के लिए मुमकिन नहीं है। हालांकि इसके बाद फिलीपींस ने पूछा था भारत से, आखिरकार ये मिस फायर कैसे हो गया, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम तो नहीं है। तो भारत ने इस बात को साफ किया था, नहीं कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है, इससे किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। पर अब देखिए वो एक घटना और उसके बाद कितने तेजी से बदल रहे हैं सारी चीजें। ये जो खबर आ रही है, इस खबर में आपको दिख रहा है एक तो मिडिल ईस्ट के देश यानी अरब कंट्रीज, अरब कंट्री में कौन-कौन, सऊदी अरब और यूएई, ये अब चाह रहे हैं कि भारत BrahMos मिसाइलें दे दे और BrahMos मिसाइलों की ये बड़ी डील करने को तैयार हैं। कहा जा रहा है कि अमेरिका ने जिस तरीके से यूएई और सऊदी अरब के साथ इस वक्त दुश्मनी बना ली है और इन्हें हथियार देने से मना करना शुरू कर दिया है, अब ये भारत के ऊपर अपनी निर्भरता बढ़ाना चाह रहे हैं और इसके लिए भारत के साथ काफी एडवांस स्टेज पर दोनों ही देशों की डील पहुंच गई है। कहा यह जा रहा है कि former chief of Indian army general M M Naravane इन देशों की यात्रा पर थे, जहां पर ये डील लगभग फाइनल हो चुकी है। उसके बाद भी कई भारतीय आर्मी के अफसर इन देशों में गए हुए थे। BrahMos की रेंज खास तौर पर यूएई BrahMos के एनजी एयर वेरिएंट पर दाव खेल रहा है। सऊदी अरब भी उस वेरिएंट पर ही दाव खेल रहा है, जिसकी रेंज है करीब 300 किलोमीटर। पर इसके अलावे भी कई देश हैं और इनके अलावे जो देश हैं उनको आप सुनेंगे तो एक बार दांतों तले उंगलियां दबा देंगे। जैसे कि अब फिलीपींस के साथ साथ Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Egypt, South Africa, Brazil, ये वो देश हैं जो BrahMos के अलग-अलग वर्जन को अपनी सेना में शामिल करना चाह रहे हैं। पर अभी भारत के लिए रिस्क फैक्टर है यूएई और सऊदी अरब में, क्योंकि देखा जाता है यूएई और सऊदी अरब की सेना में पाकिस्तानी सेना की टुकड़ियों को और पाकिस्तानी सेना के अफसर्स को। तो कई बार सऊदी अरब अपनी सेना की कमान किसी पाकिस्तानी जनरल को भी देता है। ऐसे में भारत के BrahMos की जानकारियां पहुंच सकती है पाकिस्तान के पास भी। इसके कई एग्जाम्पल हैं। अभी कतर में पाकिस्तानी सेना सुरक्षा गार्ड के रूप में काम कर रही है, तो वहीं सऊदी अरब में भी पाकिस्तानी जनरल उनकी सेना का जनरल बनकर बैठा हुआ था। ये वो अफसर हैं जिन्हें एक्सेस होता है सऊदी अरब यूएई के हथियारों का, और ऐसे में भारत के लिए ये खतरा बन सकते हैं। क्या भारत को इन देशों को BrahMos बेचना चाहिए या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं।